यहाँ कह रहे हैं 15 times a positive integer is less than its square, वो अपने ही स्क्वायर से 16 कम है, 16 कम है। आपको बताना है वो इंटीजर क्या होगा। तो जो हमें इंटीजर बताने के लिए कह रहे हैं ना, हम उसी को मान लेते हैं, वो क्या है, एक्स। तो एक्स वो इंटीजर है, इन्होंने क्या कहा, इसका जो स्क्वायर है ना वो इसी के 15 टाइम्स से, यानी कि 15x से कितना कम है, 16। ये बन गई आपकी इक्वेशन, इसे सॉल्व कर दीजिए। मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ, इन्होंने कहा है 15 टाइम्स अ पॉजिटिव इंटीजर, यानी कि जो 15x है वो कम है, यानी कि वो क्या है, कम है, किससे, उसके स्क्वायर से। तो हमने वो इंटीजर माना x, x के स्क्वायर से वो कितना है, 15x जो है वो 16 कम है। तो बन गई हमारी इक्वेशन। अब इसे सॉल्व कर देते हैं, x square minus fifteen x minus, ये प्लस में यहाँ पर आ गया माइनस में इक्वल टू जीरो। अब ये बन गई एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसे जल्दी से सॉल्व कर लीजिए। इन दोनों का जो मल्टीपल है ना वो प्लस या माइनस करने पर ये आना चाहिए। तो 16 का हम देखते हैं कि 16 में से अगर हम 1 को माइनस कर दें तो 15 बन जाता है, और 16 वन जा 16 होता है, है ना। तो वही हम करेंगे, sixteen x, x minus sixteen, ये 50 इधर आ जाएगा प्लस, क्यों, क्योंकि प्लस माइनस होता है minus sixteen, sorry plus minus होता है minus sixteen x into x, sixteen का स्क्वायर, सिक्सटीन एक्स का स्क्वायर, और प्लस माइनस हो गया माइनस सिक्सटीन एक्स में से एक एक्स गया तो हो गया 15, यानी ये बीच वाला आ गया, है ना। तो यानी कि हमारी जो इक्वेशन को हमने तोड़ा है वो बिल्कुल ठीक तोड़ा है। ओके, अब क्या होगा, इन दोनों में से मैं एक्स को कॉमन लेती हूँ तो ये अंदर आ जाएगा एक्स माइनस सिक्सटीन, यहाँ पर मैं 1 कॉमन लेती हूँ तो ये हो जाएगा x minus sixteen, okay, equal to zero. तो x minus sixteen equal to zero और x plus one equal to zero होगा। तो ये क्या आएगा, x equal to minus one, ये आ जाएगा एक्स इक्वल टू सिक्सटीन। जो हमारा है वो तो पॉजिटिव इंटीजर है ना, तो माइनस वन तो नहीं होगा, तो क्या होगा, आंसर इज जो हमारा पॉजिटिव इंटीजर है वो क्या है, वो है 16।